YouTube app पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
गुरुग्राम में अनुवांशिक बीमारी की वजह से 18 साल के युवक की सांसें थम गई और लेकिन युवक के दादा ने घर पर ही युवक का इलाज किया और फिर उसके बाद उसे अस्पताल ले जाया गया। युवक रविंद्र की बीमारी को डॉक्टर बलबीर ने समझा और उसे तुरंत ट्रीटमेंट दिया है। इस युवक के हार्ट के पास आईडीसी डिवाइस लगाई गई है जो कि घड़ीनुमा है।
क्या रहा था उस टाइम जब ये सब चीज़ें हुई आपके साथ? बता।
इसके बाद वो मशीन ही हार्ट अटैक को ऑपरेट करती है, हार्ट को ऑपरेट करती है, माफ़ कीजिएगा, और धड़कनों को कंट्रोल भी करती है। और इसी बीमारी की वजह से रविंद्र अपनी मां और मौसी को खो चुका है। डॉक्टरों का यह भी कहना था कि ये एक आनुवांशिक बीमारी है, लेकिन आईसीडी लगने के चलते उसे ज़रूर राहत मिलेगी।
सारा एक डर था और उस बीच जिस तरह की स्थिति थी तो क्या रहा था उस टाइम जब ये सब चीज़ें?
सर मैं बैठा था आपकी तरह, बैठा बैठे को मेरे को हार्ट बीट बढ़ गया। उधर मेरे को पंपलेट किया गया हार्ट पे, मुंह में मुंह डालकर सांस दिया गया, तब मैं जब होश आ गया। फिर मेरे अपने लोकल हॉस्पिटल रेवाड़ी के लिए निकला मेट्रो। वहाँ जाने के बाद मैं उससे 1 किलोमीटर पहले फिर बेहोश हो गया। फिर मेरे को 3 दिन बाद होश आया। 22 घंटे में वेंटिलेटर पर रखा गया मैं। फिर वहाँ से मैं 3 तारीख को सुबह मेरे को फिर आए वीटी बढ़ा, तो मेरे को फिर उन्होंने कह दिया भाई हमारे बस की बात नहीं है। 7 बार बढ़ा। फिर मेरे को हमारे अंकल जी है, इनको जानकारी थी मेदांता में, तो इन्होंने अपॉइंटमेंट वगैरह लेके मेरे को 12 बजे तक यहाँ पहुँचाया। अगले दिन फिर मेरे ऊपर अनेकों प्रोसीजर हुए, लास्ट में आईसीडी डाला गया, जिससे अब मैं काफ़ी पहले से अच्छा हूँ।
सोच ये रहे थे कि छोरा बचने वाला नहीं है, पर इसके दादाजी इसके साथ थे, गाड़ी में साथ थे, तो उन्होंने दबाया, मुंह में हवा देख कर ने थोड़ी सांस आया। फिर वहाँ से यहाँ लिया आए, फिर मेट्रो में ले गए, मेट्रो से यहाँ ले आए। डॉक्टर बलबीर सिंह को हम पहले से जानते थे। एक हमारी मिसिज को आईसीडी लगाई, इतना पेसमेकर लगाया था 2001 से, तो जब से हम टच में थे तो इस मामले में हमें पता था भाई डॉक्टर बलबीर सिंह आईसीडी इनके मामले में अच्छा डॉक्टर है। उनका तो सर वो तो हॉस्पिटल पहुंचे ही नहीं, तो उनके बारे में तो मतलब पता ही नहीं लग सका कि बीमारी क्या है।